नमस्कार। कोरोना संकट के बीच आज फिर एक बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Mann Ki Baat कार्यक्रम के जरिए लोगों से जुड़े। लॉकडाउन के दौरान रेडियो पर यह प्रधानमंत्री ने तीसरी बार सुबह 11 बजे देश को संबोधित किया। यह कार्यक्रम पहले से थोड़ा खास था अपनी दो बातों के कारण। पहला, लॉकडाउन 4.0 का आज आखिरी दिन था और दूसरा, मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का एक साल पूरा हुआ। प्रधानमंत्री ने कोरोना वायरस, कोरोना योद्धाओं, बंगाल के सुपर साइक्लोन, खेतों में टिड्डियों के हमले समेत तमाम मुद्दों पर देश को संदेश दिया। पीएम ने कहा कि कोरोना को लेकर हमारे देश के लैब में हो रहे वैक्सीन पर काम को लेकर पूरी दुनिया की नजर है। कोरोना पर बिल्कुल भी ढिलाई नहीं बरतनी चाहिए। इसके खिलाफ भारत मजबूती से लड़ाई लड़ रहा है। प्रवासी मजदूरों को देखते हुए नए कदम उठाना जरूरी हो गया है। उस दिशा में आगे बढ़ा जा रहा है। कहीं माइग्रेशन कमीशन बनाने की बात हो रही है तो कहीं केंद्र सरकार के फैसलों से रोजगार मिलने वाले हैं। यह फैसले आत्मनिर्भर भारत के लिए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि गोवा में हमारी बेटियां हजारों की संख्या में मास्क बना रही हैं। कितने ही उदाहरण रोजाना दिखाई और सुनाई देते हैं। लोग अपने प्रयासों के बारे में नमो ऐप पर बता रहे हैं। इस दौरान पढ़ाई के क्षेत्र में भी कई अलग-अलग इनोवेशंस शिक्षकों और छात्रों ने मिलकर किए हैं। ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई का रास्ता काफी लंबा है। इस दौरान हम सभी नई-नई चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। हमारे डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, सफाई कर्मी, पुलिसकर्मी, मीडिया के साथी, यह सब जो सेवा कर रहे हैं, यह सभी प्रशंसा के पात्र हैं। उनके जीवन में भरपूर आत्मविश्वास और सकारात्मकता नजर आती है। देशवासियों की संकल्प शक्ति के साथ एक और शक्ति इस लड़ाई में हमारी सबसे बड़ी ताकत है और वह है देशवासियों की सेवा शक्ति। भारत में कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई देश की जनता लड़ रही है। भले ही कारोबार हो, कार्यालय की संस्कृति हो, शिक्षा हो या फिर चिकित्सा क्षेत्र हो, हर कोई कोरोना वायरस महामारी के बाद की दुनिया में बदलाव के अनुरूप ढल रहा है। पूरी दुनिया का अनुभव हमें बहुत कुछ सिखाता है, इसलिए हमें अति आत्मविश्वास नहीं पालना चाहिए, क्योंकि कोरोना से सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी।